परिचाय अनुज और उसकी माँ उसके एक साल के भाई के लिए खिलोने खरीदने के लिए खिलोनी की दुकान में गए अनुज ने अपने आपको विभिन तरहा और आकार के खिलोनों से घिरा हुआ पाया कुछ खिलोने गोल थे तो कुछ चौकोर कुछ खिलोने वरगाकार थे तो कुछ अंडाकार थे उसे आकारों की दुनिया आकरशक लगी वह आकारों के बारे में और जानने के लिए उस सुख है आकारों के अध्यन को जयामिती कहते हैं इस पार्ट में हम आकारों के बारे में विस्तार से जानेंगे आओ सीखें विभेत करना रेखा, रेखा खंट और किरण रेखा किसी सीधे पत पर बिंदूओं का समू होती है दो बिंदू बनाईए उन्हें मिला दीजिए इसका परिणाम एक सीधी रेखा होगी रेखा में कोई अंत बिंदू नहीं होता ये दोनों सिरों की तरफ अनंत दूरी तक बढ़ाई जा सकती है रेखा खंड रेखा का भाग होता है इसमें दो अंत बिंदू होते है इसकी लंबाई निश्चित होती है और इसे बढ़ाया नहीं जा सकता किरण भी रेखा खंड की तरह रेखा का एक भाग होती है हालकि इसमें सिर्फ एक अंत बिंदू होता है हाता इसे एक सिरे की तरफ अनंत दूरी तक बढ़ाया जा सकता है किरण का सबसे प्रचलेत उधारण है सूरे की किरणे रेका खंड को मापना आईए सेंटिमीटर स्केल की साहता से एक रेका खंड को मापें एक रेका खंड खीचिये जिसके अंत बिंदू P और Q हो स्केल के शूने स्थान को ठीक बिंदू P के बराबर में रखें देखें कि बिंदू Q स्केल की किस संख्या के सामने है Q संख्या 6 के सामने है संख्या 0 और 6 के बीच 6 सेंटिमीटर की दूरी है इस कार्थ है कि रेका खंड P Q की लंबाई 6 सेंटिमीटर है वृत्त यहां बहुत सी वस्तुएं हैं एक चूडी, एक पहिया, एक फ्रिजवी, एक बिस्किट और एक पिज्जा इन सभी में एक चीज सामाने है और वो चीज है इनका आकार यह सभी आकार में वृत्ताकार हैं इन में से प्रतिक वस्तु एक वृत्त है वृत्त का निर्मान आईए, धागे की साहता से वृत्त बनाना सीखें धागे का एक टुकडा लीजिए धागे का एक सिरा अपनी नोट बुक से चिपका दीजिए धागे का दूसरा सिरा पकड़ लीजिए और थिर्चिरे के चारों तरफ पैंसिल के साथ खुमाईए देखिए, वृत्त बन गया थिर्चिरा वृत्त का केंद्र है केंद्र से वृत्त की परीधी तक धागे की लंबाई वृत्त की त्रिच्या है आकारों को बिछाना या चौपड बनाना रजनी दवा खाने जा रही है उसने चलते हुए ध्यान दिया कि पैदल पत पर आसमान आकार की टाइले बिछी हुई है उसने देखा कि टाइलों को बिना किसी अंतराल के एक साथ लगाया गया है इतना ही नहीं टाइले एक दूसरे को आच्छादित यानी ओवरलेब भी नहीं कर रही है टाइले एक चौपड बना रही है चौपड जयामिती आकारों के आवर्ती प्रयोगों से बनाए गई ऐसी दूई विमिये आकृती है जिसमें आकारों के बीच कोई अंतराल या आच्छादन नहीं रहता घन और घनाप का जाल बनाना त्री विमिये आकार का एक जाल एक ऐसी वैवस्ता है जिसे समान किनारों पर मोडने से एक त्री विमिये वस्तू प्राप्त होती है यहाँ पर कुछ जाल दर्शाय कए है प्रति विम्ब जब आप दरपण के सामने खड़े होते हैं तो आप दरपण में अपना प्रति विम्ब देखते हैं आप वस्तू हैं और प्रति विम्ब छवी है प्रति विम्ब के बारे में कुछ मनवरंजिक जानकारियां निवने हैं वस्तू और दरपण के बीच की दूरी उतनी ही होती है जितनी की दरपण और छवी के बीच होती है वस्तू और छवी का माप और आकार बिलकुल समान होता है सरकाना, पलटना और घूमना आपने अपने दैनिक जीवन में सरकना और पलटना शब्द का बहुत बार प्रेयोग किया होगा आईए देखें कि गणित में इनका क्या आर्थ है किसी वस्तू को बिना उसके माप या आकार को बिगाड़े किसी तल के बराबर आगे बढ़ने को सरकना कहते है अपने दैनिक जीवन में हम सरकाने का प्रेयोग देख सकते है कैरम खेलते समय हम कैरम की गोटियों को ट्राइकर से मार कर सरकाते है बच्चे सरकने में बहुत आनन्द पाते हैं किसी वस्तू की दरपण छवी बनाने को पलटना कहते हैं अपने दैनिक जीवन में हम पलटने की कई घटनाओं से परिचित होते हैं उधारन सोरू, हमारा दाहिना हाथ हमारे बाएं हाथ की दरपण छवी होता है इसलिए यदि हम अपने बाएं हाथ को पलट दें तो हमें हमारा दाएं हाथ मिल जाएगा इसी प्रकार दाएं पैर की चपल बाएं पैर की चपल की दरपण छवी होती है सरकने या पलटने से वस्तू का माप या आकार नहीं बदलते एक साधी आकरिती का एक निश्चित बिंदू के चारों तरफ चक्कल लगाना घूमना कहलाता है दैनिक जीवन में घूमने का उधारन है पवन्चक्की समतल, उन्नत और प्रिष्ट द्रिश्य किसी वस्तू का उपर से देखा गया द्रिश्य उसका समतल द्रिश्य कहलाता है किसी वस्तू का सामने से देखा गया द्रिश्य उसका उन्नत द्रिश्य कहलाता है किसी वस्तू का बगल से देखा गया द्रिश्य, उसका प्रिष्ट द्रिश्य कहलाता है इस अल्मारी को देखिए, यह अल्मारी का सम्तल द्रिश्य है यह उन्नत द्रिश्य है और यह प्रिष्ट द्रिश्य है हमने क्या चर्चा की? रेखा किसी सीधे पत पर बिंदूओं का समूह होती है, इसका कोई अंत बिंदू नहीं होता रेखा खंड रेखा का एक भाग होता है, इसके दो अंत बिंदू होते हैं एक किरण भी रेखा का भाग होती है, इसका सिर्फ एक अंत बिंदू होता है चौपर जयामिती आकारों के आवर्ती प्रयोगों से बनाई गई ऐसी दूई विमिय आकरिती है जिसमें आकारों के बीच कोई अंतराल या आच्छादन ना रहे त्रीविमिय आकार का एक जाल एक ऐसी वैवस्ता है जिसे समान किनारों पर मोड़ने से एक त्रीविमिय वस्तू प्राप्त होती है किसी वस्तू को बिना उसके माप या आकार को बिगाड़े किसी तल के बराबर आगे बढ़ाने को सरकाना कहते हैं किसी वस्तू की दरपणचवी बनाने को पलटना कहते हैं, एक साधी आक्रिती का एक निश्चित बिंदू के चारों तरफ चक्कल लगाना घूमना कहलाता है, किसी वस्तू को दिखाना उपर से समतल द्रिश्य कहलाता है, सामने से उन्न द्रिश्य कहलाता है, बगल से प्रिश्ट द्रिश्य कहलाता है,